आज हम बात करने वाले हैं REALTIME BIOMETRIC के PRO1400 मॉडल के बारे में। तो ये देख सकते हैं, ये हमारा PRO1400 मॉडल है, ये हमारा long range face recognition device है। इसमें हमें फिंगरप्रिंट नहीं मिलता है। ऊपर देख सकते हैं ये हमें कैमरा मिल जाएगा, ये पूरा फुल टच स्क्रीन का डिस्प्ले है। इसमें हमें फेस, कार्ड और पासवर्ड ये तीन चीज़ें मिल जाती हैं। अगर हम इसमें कैपेसिटी की बात करें तो इसमें हमें 10,000 यूज़र कैपेसिटी है, जिसमें 10,000 फेस, 10,000 कार्ड और 10,000 पासवर्ड हमें मिल जाता है। अगर हम इसमें कम्युनिकेशन के लिए बात करें तो कम्युनिकेशन के लिए हम यहाँ लैन का कनेक्टर लगा सकते हैं। जो डिवाइस के साथ में कनेक्टर आता है ये कुछ इस तरह से होता है, जिसको हम डिवाइस में डायरेक्टली कनेक्ट कर सकते हैं यहाँ कनेक्टर्स के थ्रू। नीचे हमें एक यूएसबी का पोर्ट मिल जाता है और कम्युनिकेशन के लिए डिवाइस के अंदर हमें WIFI भी मिल जाता है। अगर हम कम्युनिकेशन के अंदर देखें तो हमें ईथरनेट और WIFI दोनों ऑप्शन मिल जाता है। उसके बाद अगर इसको हम सॉफ्टवेयर में कम्युनिकेशन की बात करें तो इसे हम डेस्कटॉप या वेब किसी भी सॉफ्टवेयर में कनेक्ट कर सकते हैं। ईथरनेट या WIFI के थ्रू इंटरनेट दे करके, चाहे हम लोकल सिस्टम में कनेक्ट करें या सर्वर आईपी डाल करके हम सर्वर पर भी कनेक्ट कर सकते हैं। डोर एक्सेस पर अगर हम कंट्रोल करने की बात करें तो यहीं से हम वायरिंग कर सकते हैं। जो भी कनेक्टर्स हम लगाएंगे, कनेक्टर लगा करके हम डोर पर भी लगा सकते हैं, जिससे लॉक और रीडर यहीं से हमारे कनेक्ट हो जाएंगे। चूँकि हमारा लॉन्ग रेंज फेस रिकग्निशन का डिवाइस है तो बाकी डिवाइसेस से ज़्यादा, बाकी डिवाइसेस के कंपेयर में हम इसको और ज़्यादा लंबे डिस्टेंस से फेस पंचिंग कर सकते हैं। हम एक बार एक फेस रजिस्टर करके चेक कर लेते हैं। स्पीड और रिकग्निशन दोनों बाकी डिवाइसेस से कंपेयर में बहुत ही ज़्यादा फास्ट होता है। ये देख सकते हैं इसका फेस रिकग्निशन कितना ज़्यादा फास्ट है। इवन अगर मैं मूव भी होता रहता हूँ तो भी वो डिटेक्ट करती रहती है। और ये सिर्फ इतना ही नहीं, मैं और भी डिस्टेंस से जा कर के पंच कर सकता हूँ। अभी चूँकि मैं और ज़्यादा पीछे नहीं जा सकता हूँ, लेकिन हम जितना ज़्यादा भी हो उतना पीछे जा कर के पंच कर सकते हैं। लॉन्ग रेंज फेस रिकग्निशन है तो लंबे डिस्टेंस से भी हम इसमें पंच कर सकते हैं। और ये।